कई दिनों से देखने को मिल रही हैं, कहीं पता चलता है राजस्थान के अंदर एक प्रिगनेंट लेडी को एक मा को इसलिए इलाज करने से मना कर दिया जाता है अस्पताल में क्योंकि वो मुस्लिम धर्न से थी देखने को मिला कि ये एहमदाबाद के एक हॉस्पिटल में इलाज के लिए मुसल्मानों और हिंदूओं को अलग-अलग इंतजाम किया गया ये भी देखने को मिला कि कोई ठेले वाला सबजी बेचने जा रहा है तो उसको लोग इकठा होके पीद दे रहे हैं लोगों से धर्म पूछ कर सामान खरीदा जा रहा है ये भी देखने को मिला कि उत्तर प्रदेश के कौसांबी जिले में एक ग्राम प्रधान ने अफवा फैला दी कि बारा लोग तब्लीकी जमात के आए हुए है और जब लोग वहां पर इकठा हुए पुलिस को उसने सूचना दे दी पता चला कि बारा मज़दूर थे जो कुरंटाइम किये गए थे वोगों सारे के सारे हिंदू थे जैन साथियों इस वक्त जहां एक और पूरा देश कोरोना संकट से जूज रहा है वहीं कई ऐसी खबरें आती हैं जो मन को बहुत विचलित करती हैं परिशान करती हैं और ऐसी ही खबरें कई दिनों से देखने को मिल रही हैं कहीं पता चलता है राजस्थान के अंदर एक प्रिग्नेंट लेड़ी को एक मा को इसलिए इलाज करने से मना कर दिया जाता है अस्पताल में क्योंकि वो मुस्लिम धर्न से थी देखने को मिला कि ये एहमदाबाद के एक हॉस्पिटल में इलाज के लिए मुसल्मानों और हिंदूओं को अलग-अलग इंतजाम किया गया ये भी देखने को मिला कि कोई ठेले वाला सबजी बेचने जा रहा है तो उसको लोग इकठा होके पीड दे रहे हैं लोगों से धर्म पूछ कर सामान खरीदा जा रहा है ये भी देखने को मिला कि उत्तर प्रदेश के कौसांबी जिले में एक ग्राम प्रधान ने अफवा फैला दी कि बारा लोग तब्लीकी जमात के आए हुए है और जब लोग वहां पर इकठा हुए पुलिस को उसने सूचना दे दी पता चला कि बारा मजदूर थे जो कुरंटाइम किये गए थे औरो सारे के सारे हिंदू थे ऐसे समय में जब कुरोना से पूरा देश जूज रहा है लड़ रहा है सारी सरकारे दिनराच चिंतित हैं लोग अलग अलग धार्मिक संस्थान राजनितिक पार्टियां सामाजिक संस्थाएं व्यक्तिकत तोर पे बहुत सारे लोग लोगों की मदद करने में जुटे हैं ये भी खबरे देखने को मिलती है कि कभी मुरादाबाद में डॉक्टरों पे हमला हो जाता है कभी इन दौर में डॉक्टरों पे हमला हो जाता है कभी पंजाब के अंदर एक पुलिस अधिकारी का हाथ काट लिया जाता है ये भी खबरे देखने को मिलती है कि कुछ लोग ऐसे समय में पुलिस का उधसा वर धन करने के लिए फूल की बरसा करते हैं उनके उपर, तो नफरत की भी खबने, महबत की भी खबने, मदद की भी खबने, दुर्भावना की भी खबने, यह तमाम सब कुस देखने को मिल रहा है! लेकिन मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अगर इस बीमारी से हम लोग जीत सकते हैं अगर हम इस बीमारी को हरा सकते हैं तो सिर्फ और सिर्फ अपनी एक्ता के दम पर सिर्फ और सिर्फ एक सो तीस करोन हिंदुस्तानियों के संकल्प से एक साथ मिलकर एक दूसरे की मदद करके हम इस बीमारी से लड़ सकते हैं और इसको हरा सकते हैं अभी एक थेरेपी की चर्चा बहुत हो रही है इंडुस्तारी एक तरफ तो खबर चल रही है कि मुसल्मान यहां पर इन्होंने फैला दिया कुछ विसेस सोच और विचार के लोग यह फैलाने की कोशिस कर रहे हैं कि मुसल्मानों ने यह पूरा देश के अंदर कोरोना फैला दिया मुसल्मानों ने कोरोना फैला दिया लेकिन इस बीच कुछ खबरे ऐसी भी आती हैं जिससे हमको सबक लेने की और सीख लेने की दरूरत है एक खबर आई कि प्लाजमा थरेपी के जरिये कोरोना के गंभीर मरीजों का इलाग संबव है प्लाजमा थरीपे के जरिये जो मरीज वेंटिलेटर पे हैं जो जीवन मौत से जूज रहे हैं उनका इलाग संबव है और दिल्ली के मैक्स हेल्थ क्लीनिक में मैक्स हेल्थ केर में वहाँ के डॉक्टर हैं सुधी गुधी राजा उन्होंने इस थेरेपी से एक मरीज का इलाज शुरू किया मैं वो थोड़ा आपके बीच में पढ़के सुना देना चाहता हूँ ये मैक्स हेल्थ केर है इसके क्लीनिकल डारेक्टर है सुधी बुधी राजा डॉक्टर सुधी बुधी राजा इन्होंने प्लाजमा थेरेपी का इस्तेमाल करके एक मरीज का इलाज सुरू किया और उसकी हालत में काफी हद तक सुधार हुआ है और डॉक्टर साब का कहना है कि वो मरीज जल्द ही वेंटिलेटर से हटा लिया जाएगा एक दो दिन के अंदर अब उसको बेंटिलेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी उसके स्वास्त में इतनी तेजी के साथ सुधार हो रहा है लेकिन ये प्लाजमा थेरेपी है क्या ये प्लाजमा थेरेपी जिसकी चर्चाच पुरी दुनिया में हो रही है वो कोरोना संकट से लड़ने के लिए एक सबसे सटीक जरिया बन रहा है प्लाजमा थेरेपी एक सटीक इलाज बन रहा है प्लाजमा थेरेपी सौ प्रतिसत इस पर कोई दावा नहीं कर सकता लेकिन फिर भी इसमें काफी हद तक इलाज करने में सफलता मिल रही है कोरोना के गंभीर मरीजों प्लाजमा थरेपी के जरिये गंभीर से गंभीर मरीजों का इलाज सुरू होगा और वो ठीक किये जा सकते हैं ऐसा डॉक्टरों का दावा है प्लाजमा थरेपी वो है कि अगर कोई व्यक्ति कोरोना संक्रमन से ग्रसित हो जाता है अगर कोई व्यक् को को करोना हो जाता है है उसके बाद अगर उसका वू ठीक हो जाता है इलाज के बाद लांगста के बाद होका सरीर संहें एक एंटी बाडि़ी डेफ्लप होता है और अगर करोणा से शुकरित वेक्ति जो ठीक हो चुका है उसका ब्लड निकाल कर किसी गंभीर मरीज को उसका प्लाजमा चड़ाया जाए उसका प्लाजमा ट्रांसपर किया जाए तो वो मरीज ठीक हो सकता है यानि आप समझ गए अगर कोई कोरोना पॉजिटिव का केस है वो ठीक हो चुका है तो उसके सरीर का बलड लेके उससे प्लाजमा निकाल कर अगर किसी गंभीर कोरोना के मरीज़ को ट्रांसफर किया जाता है तो वो ठीक हो सकता है उसका इलाज संभव है उसके स्वास्त में तेजी से बदलाव आ सकता है ये अब तक के मेडिकल साइंस के जड़ी ये बाते निकल कराएंगे तो आप कल्पना कीजिए कि पूरे देश में जो पॉजिटिव केसे हो रहे हैं जो लोग अफ़वा फैलाते हैं अगर उनकी भी बात मान लिया जाए कि मुसल्मानों के ज़्यादा पॉजिटिव केसे हो र प्रती नफरत फैलाना कोई अच्छी बात है क्या ऐसे समय में उनके उनके प्रती नफरत फैलाकर हम उनको अपने से दूर नहीं कर रहे हिंदू हो मुसल्मान हो सिख हो इसाई हो किसी भी जात का हो किसी भी धर्म का हो अगर उसको कुरोना से पॉजिटिव हो रहा है तो इस ठीक हो सकता है अगर वो मरीज इलाज के जरी ठीक होगा तो कहीं न कहीं उसके बलड का उप्योग उसके खून का उप्योग किसी दूसरे गंभीर मरीज के इलाज में किया जा सकता है plansma therapy के माध्यम से Plasma therapy के जर्ये इसका मतलब जो मुसल्मान आज करोना पॉजिटिव हो रहा है ठीक होने के बाद उसका खून किसी हिंदू के लिए इस्तेमाल हो सकता है जो हिंदू आज करोना पॉजिटिव से ठीक हो रहा है उसका खून ठीक होने के बाद किसी मुसल्मान के लिए इस्तेमाल हो सकता है भाई चारे और गंगा जमनी तहजीब हमारी एकता का ये सबसे बड़ा उदारण होगा इसलिए साथियों और दोस्तों आप लोगों से निवेदन है ये काम बंद कीजिए और ऐसा करने वाले हर विक्ति का खुल कर विरोध कीजिए जो किसी ठेले वाले को, किसी सबजी वाले को, किसी सामान बेचने वाले को, किसी छोटी मोटी दुकान करने वाले मुसल्मान को ये कहकर परिशान करते हैं और उसका सामान फेक देते हैं या उसके यहां से खरीदारी करना बंद कर देते हैं कि वो मुसलमान है या फिर उन लोगों के भी विरोध में अपने स्वर बुलंद कीजिए जो लोग धर्म देखतर इलाज करते हैं यह जानने के बाद कि यह मुसलमान है उसका इलाज करने से अपना हाथ पीछे कीशते हैं यह हमारी संस्कृति नहीं है यह हमारी सब्ध्यता न कि है हम कहते हैं अद्विंद केजणीवाल जी हमेसा गीट गाते इंसान का इंसान से हो भाई。 यह सब Yes, आप अधिन दृत्व हधाद है हिंदू दर्म की。 हमिशनी की बाध कहता है किता है पूरा विस्व हमारा परिवार है यह हमारे हिंदू की भी पैचान है, हम सब को अपने परिवार का एक सदस से मांगे तो इसलिए साथियों आज इस कुरोना संकट के समय में एक दूसरे की मदद करने के बारे में सोचिए इंसामियत और भाई चारे के बारे में सोचिए नफरत को हराइए मुहबब को जिताइए जय दे को झालक अेन से राइए में सोचिए और बारे में सोचिए अपने के दाइए के बारे में सोचिए शर भाईतार के लिग Diskussो कि अव्याम से मांगे रिवारे के बारे में समय वारन वारे युछ नव monthsate время कि अवद थाऊने की में सिलिएगख ईसलिए के रिंग ह